गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नए वीडियो के साथ फिर से उपस्थित हूँ। आज हम बात करेंगे RIE CEE के जो M Ed का पेपर है उसकी बात करेंगे। तो ये M Ed के लिए पेपर है। M Ed में, Old question paper for post graduation, तो जो B Ed कर चुके हैं या D El Ed कर चुके हैं, जिनके पास, अ, ग्रेजुएशन की डिग्री है, वो ये कर सकते हैं M Ed। तो ये आपको एलिजिबिलिटी पता है, वही दो घंटे का समय है और आपको अस्सी क्वेश्चन हल करने हैं। अ, ये, ये सारी बातें हैं, वो हम देखते हैं आगे क्या है। ओके फ्रेंड्स, वही Language proficiency के तीस, अ, बीस प्रश्न आएंगे, अ, तीस प्रश्न Teaching aptitude के और तीस प्रश्न आएंगे रीजनिंग के। लेवल का फर्क है, तो ये लेवल, अ, ग्रेजुएशन लेवल से मिलता जुलता होगा, डिग्री लेवल से मिलता जुलता होगा। ये जो लेवल ए है, ए ग्रुप है, उससे इसका तालमेल नहीं बैठेगा, थोड़ा मुश्किल आएगा पेपर। या ए बी सी ग्रुप है तो उनमें सबसे मुश्किल आएगा, क्योंकि सिलेबस तो एक ही है, डिफिकल्टी लेवल है इसका सबसे, अ, ज़्यादा होगा। अब चलते हैं Language proficiency के जो, अ, जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। Pick out the option which most clearly explain the underlined phrase. You must not let your imagination run away with you. तो इनमें से आपको ऑप्शन चूज करना है। मैं कई, अ, स्टूडेंट्स ने मेरे को, अभ्यर्थियों ने ये भी कहा है कि सर इनको, अ, पेपर को हल कीजिए। देखिए, मैं इतना, अ, क्षमतावान भी नहीं हूँ कि मैं सारे पेपर हल कर सकूँ, और जब मैं कोशिश भी करूँगा तो मेरे को बहुत समय लगेगा। इसलिए देखिए, मैं आपकी सुविधा के लिए आपके लिए पेपर उपलब्ध करवा रहा हूँ। Pick out the word the, that can not be the opposite of any word. तो इनमें से वो शब्द चुनना है जो किसी भी शब्द का अपोजिट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ ये देखना है, ये आप इस तरीके से आप ये देख लेंगे, क्वेश्चन पेपर देख लेंगे तो आपको हल करने में, अ, जो आगे की तैयारी करने में आसानी होगी। ठीक है दोस्तों, तो आप इसको रोक के स्क्रीनशॉट लेके या अच्छी तरीके से इसको देख करके तैयारी कर सकते हैं। और एक बात और बता दूं मैं कि मैं इस पेपर को मेरे telegram channel पर भी डाल दूंगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो मेरे, अ, telegram channel का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अ, पेपर उपलब्ध करवाना मेरा काम है, मैं आपको उपलब्ध करवा रहा हूँ। ए ग्रुप का करवा दिया, बी ग्रुप का करवा दिया और अभी मैं group C का करवा रहा हूँ। ठीक है, अ, और तैयारी के लिए मैंने आपको बता दिया है कि मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो Teaching aptitude से संबंधित, Language proficiency से संबंधित, अ, एंड रीजनिंग से संबंधित बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे, मोर देन हंड्रेड, तो वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो उससे आपको मोटा मोटा आइडिया मिल जाएगा इस पेपर से कि किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके की तैयारी की ज़रूरत है मुझे, है। तो डिफ़िकल्टी लेवल तो आपको शर्तिया पता लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं जो ये इंग्लिश वाला है तो मेरे को नहीं लगता ये बहुत मुश्किल है। ठीक है, जो जैसा सोचते हैं कि बहुत मुश्किल होगा, ठीक है, डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ा ऊंचा है लेकिन बहुत मुश्किल भी नहीं है। लेकिन ये जो शिक्षण अभिक्षमता है, इस चूंकि आप बीएड कर चुके हैं, अब यानी आप जो एक टीचर बनने की कोई ना कोई एक डिग्री कर चुके हैं, डीएलएड कर, कर चुके हों, चाहे आप बीएड कर चुके हों, तब आप एमएड के लिए टेस्ट देंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें चीज़ें आपको आनी चाहिए। ठीक है, तो जो नेट का एग्ज़ाम देते हैं उन बच्चों को भी थोड़ी ऊंची तैयारी करनी पड़ती है। ऐसे ही जो four year B Ed, two year B Ed और फोर एम एड के लिए आपको ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है। ठीक है, एम एड के लिए इन इनसे टू ईयर बी एड और four year B B S C B Ed, B A B Ed से ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है। ओके फ्रेंड्स, तो ये देख रहे हैं आप, हाँ, हालांकि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। एक शिक्षक, a teacher can shift the emphasis from teaching to learning by, एक शिक्षक शिक्षण से अधिगम पर जोर डाल सकता है। इनमें से आपको ऑप्शन चुनना है। तो आप बीएड कर चुके हैं तो ये प्रश्न आप आराम से हल कर सकते हैं, बस थोड़ा सा अभ्यास में फिर से लाने की ज़रूरत है। अभी आप ताज़ा ताज़ा बीएड किया है तो आप आराम से इनको हल कर देंगे। और अगर काफ़ी दिन हो गए, देखिए हो भी जाते हैं, तो अब ये देखिए, the P W P W D act nineteen ninety five stand for, किसके लिए? विकारयुक्त व्यक्ति, विकारयुक्त लोग, असक्षम लोग, असक्षम व्यक्ति। ठीक है ना, तो ये आपको बताना है कि इसमें क्या आएगा। जहाँ आजकल पीडब्ल्यूडी को दिव्यांग की श्रेणी बता दिया गया है हिंदी में, तो ये क्या इसमें क्या बताया गया है। और रमसा है आर एम एस ए, तो स्कूलों में इसको रमसा बोलते हैं, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। रमसा किस शिक्षा के किस स्तर को शामिल करता है। तो ये ज्ञान भी आपको होना चाहिए कि नई नई नीतियाँ आती रहती हैं, नए नए प्लान आते रहते हैं, योजनाएं आती रहती हैं, उनका ज्ञान आपको होना चाहिए। ठीक है, सेल्फ सेल्फ रियलाइजेशन इसके इससे संबंधित प्रश्न पूछा है, तो ये प्रश्न आपको आने चाहिए। ठीक है, ये देखिए, आप कक्षा में अधिक से अधिक विद्यार्थी की सहभागिता सुनिश्चित करना चाहते हैं कि पार्टिसिपेशन हो सबका, तो कौन सी विधि में आप कौन सी विधि अपनाना चाहेंगे? पर, प्रदर्शन, परिचर्या, सस्वर पाठ, भूमिका निर्वाह, इनमें से आपको ये छांटना है सही आंसर।
मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि आंसर जो बार-बार मेरे कमेंट कर रहे हैं तो उनको मैं फिर से बता देता हूँ कि, कि मेरे लिए अभी स्कूलें भी खुल गई हैं, ड्यूटी भी जाना पड़ता है, बहुत सा काम करना पड़ता है, अभी इनके आंसर देना संभव भी नहीं और मैं इतना क्षमतावान भी नहीं हूँ। जो ग्रुप ए के लिए मैंने डाल रखा है आंसर, आंसर की भी डाल रखी है ग्रुप ए के लिए, लेकिन बी के लिए, सी के लिए, बी के लिए डाल सकता हूँ, लेकिन सी के लिए इतना, इतनी मेहनत मैं नहीं कर पाऊँगा, न्याय नहीं कर पाऊँगा, गलतियाँ हो जाएंगी। इसलिए मैं आपको कहता हूँ आप ऐसा कीजिए और, और कहीं से मदद मिलता हो, मिलती हो तो ज़रूर लीजिएगा। ये देखिए thirty seven, thirty eight, thirty nine. Teaching aptitude में और एटीट्यूड में सिर्फ ये है कि सकारात्मक होना है, बच्चों को मारने पीटने की बात नहीं करनी है। अब ये जैसे चालीसवां है, कक्षा में बेहतर पारस्परिक क्रिया होगी यदि एक शिक्षक, तो इसमें आप सारे पढ़ेंगे तो आपको ये चौथा आंसर है, अन्य साधनों से उदाहरण प्रस्तुत करके विद्यार्थियों के साथ बातचीत करता है। ठीक है, तो ये ऐसा है। फोर्टी वन, ये देखिए, ये ग्रुप ए में, ए के एग्जाम में भी आया था, शिक्षण व्यवसाय में सफलता निर्भर करती है, लेकिन थोड़ा हेर फेर के साथ। लर्निंग में क्या क्या चीज़ें आती हैं, लर्निंग इज ऑल अबाउट, ये forty three, forty four, forty five, the theory from example to generalisation is based on, किसके, कौन सी विधि के ऊपर आधारित है। मेरे चैनल का उद्देश्य दोस्तों ये था कि आपको सबसे पुराना चैनल है RIE CEE के बारे में जानकारी उपलब्ध कराने वाला। एक बच्चे को तैयारी करवाई थी, इसी वजह से फिर मैंने जब वो पेपर दे के आया तो फिर मैंने चैनल बना लिया। जब वो पास हो गया तो फिर मैंने सोचा कि इन बच्चों को कम जानकारी है, तो फिर मैंने ये चैनल बना लिया था और आपको जानकारी समय समय से मिल रही है, मुझे खुशी है। अभी आप यहाँ आ गए अपन रीजनिंग में, रीजनिंग एबिलिटी में, तो इसका भी थोड़ा सा लेवल ऊंचा होगा। तो मैंने इस वजह से ये चैनल बना लिया था कि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहे और वो मैं समय समय से जानकारियाँ देता भी रहता हूँ। पिछली बार क्या हुआ था, जब लॉकडाउन लगा था तो बच्चों के पास किताबें नहीं थी और मेरे पास पुस्तकें थी, उसी बच्चे की पुस्तकें थी, टू ईयर बी एड की भी थी और four year B S C B Ed की भी थी, उसी से उसने तैयारी की थी। तो फिर मैंने उसी उन्हीं किताबों से, लक्ष्य की पुस्तक थी और एक अरिहंत की पुस्तक थी, उसी से बच्चों को तैयारी करवाई थी पिछले साल। लेकिन पिछले साल एग्ज़ाम हुआ नहीं था, ठीक है, तो एग्ज़ाम नहीं हुआ तो वो तो क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर ही बच्चों का सिलेक्शन हुआ था।
तो एग्ज़ाम ही नहीं हुआ तो फिर वो कुछ किसी के काम भी नहीं आया। तो वो वीडियो अभी भी आपके मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको मिलेंगे, Language proficiency के भी मिलेंगे, Reasoning के मिलेंगे, Teaching aptitude and attitude के वीडियो भी आपको वहाँ मिलेंगे। तो ये एक RIE CEE के वीडियो बनाना एक संयोग था, लेकिन बाद में मैंने देखा कि यहाँ रुके रहना चाहिए। यहाँ कथन के निष्कर्ष हैं, कथन है, निष्कर्ष हैं, वो बस वही वही ब्लड रिलेशन भी आएगा, स्क्वायर भी आएंगे, सारा कुछ वैसे के वैसे ही आएगा जैसा उसमें ग्रुप ए में है, ग्रुप बी में है। 61, 62 आप रोक के अच्छी तरीके से देख सकते हैं, हिंदी में देखें, इंग्लिश में देखें, आप दोनों तरफ देख सकते हैं। तो मैंने बताया, तो मैं इंसिडेंटली आया था RIE CEE के बारे में जानकारी देने, लेकिन बाद में मैंने कमी महसूस की तो मैंने, मैं फिर यहाँ बच्चों को जानकारी देने लग गया। और मुझे खुशी है कि बहुत सारे लोग, लोगों के एडमिशन पिछली बार हुए हैं, उनके अच्छे अच्छे कमेंट्स भी आए हैं, मेरे गाइडेंस से हुए हैं, ऐसा वो बता रहे हैं। तो मुझे बहुत खुशी मिलती है कि बहुत सारे लोग मेरे साथ जुड़े हैं, वो टीचर बन गए, मैं भी टीचर हूँ। तो एक अध्यापक के लिए इससे बड़ी बात क्या होगी कि उसके गाइडेंस से उसी के पेशे में, उसी के व्यवसाय में लोग आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। एक अध्यापक होने का कर्तव्य निभाना और उसमें सफलता मिलना अच्छा लगता है। तो मैं मेरे चैनल पे हिंदी की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको काव्य शास्त्र और व्याकरण के वीडियो भी मिलेंगे, हिस्ट्री के वीडियो भी मिलेंगे। तो देखिए वो जो मैं सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ हिंदी और हिस्ट्री, कुछ जीके के वीडियो भी आपको मिलेंगे, वो भी आपको। लेकिन ये जो बातें हैं ये आपकी जानकारी के लिए कि आपको जानकारियाँ नहीं थी, आप आ, कोई चैनल उस समय नहीं था, तो इस वजह से मैंने जानकारियाँ देनी शुरू की थी और इसमें मुझे सफलता मिली और आप लोग लोगों को जानकारी मिलती है। आप जो पॉजिटिव कमेंट कमेंट्स आते हैं तो मुझे ठीक लगता है। एक बात और बता दूं, अभी भी बच्चों को पेमेंट में दिक्कतें आ रही हैं और बच्चे बार-बार कह रहे हैं कि सर पेमेंट नहीं हो रहा है, कोई उपाय है क्या, आप हमारी हेल्प कर सकते हैं क्या? देखिए मैं कोई हेल्प नहीं कर सकता, मैंने भी फ़ोन किया था लेकिन वहाँ से कोई आंसर नहीं आ रहा। बार-बार ट्राई करते रहिए। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग का यूज़ कीजिए। भीम यूपीआई, पेटीएम, पे फोन का यूज़ आपको नहीं करना है। कई बच्चों ने इनका यूज़ करके सफलता पाई है, लेकिन वो अपवाद मान के आप सही तरीके से इसको काम कीजिए और ट्राई करते रहिए, क्योंकि अब जो लास्ट डेट है उस, उसके 30 जून, उसके थोड़े ही दिन बचे हैं और एग्ज़ाम भी होना है। सी यू सी ई टी के का एग्ज़ाम भी हो सकता है, कल पेपर में आया था, तो पेपर तो नीट का भी होगा, जेई के जो और हैं वो भी होने हैं, जे ई ई और सी you set का भी होगा, तो पेपर आपका भी होने की उम्मीद हो गई है।
आई थिंक ये आगे नहीं बढ़ेगा। तो ये आपका पेपर था, अस्सी क्वेश्चन हो गए हैं, ये रफ वर्क के लिए स्पेस है। तो फ्रेंड्स ओके, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और, और भी जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप पहले से ही ऑलरेडी बीएड कर चुके हैं, आप समझदार हैं और मेरे पेशे में आने के लिए पहले ही समर्पित हैं। आपको अग्रिम शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय हिंद।